Guys this is Aman and यार हमारे पास एक क्वेश्चन है। बेसिकली यार ये जो क्वेश्चन है ना, आपके Arithmetic Progression में सेकंड एक्सरसाइज 5.2 का Question no.20 जो कि लास्ट क्वेश्चन है, ठीक है। तो आइए देखते हैं। क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है। Ramkali saved rupees five in the first week. Okay, in the first week Ramkali कोई लाइक लड़की है, वो रुपीज़ पाँच रुपये पहले वीक में बचाती है एक साल में, ऑफ अ ईयर, ठीक है, first week of a year, मतलब उस साल के पहले वीक में पाँच रुपये बचाती है। And then increased her weekly saving by rupees one point seven five. और वो क्या करती है ना, हर वीक कुछ 1.75 से जो बढ़ाती जाती है अपनी सेविंग्स, ठीक है। पूछ रखा है और बता ये भी रखा है कि if in nth week her weekly saving become rupees twenty point seven five, यानी कि देखो बताओ, बोल ये रखा है ना कि कुछ एनथ वीक में क्या होता है ना, इसका जो सेविंग होता है ना वो 20.75 हो जाता है। तो पूछ रखा है कि एन बता दो, यानी कि आप उनसे आपसे पूछ रखा है कि कितने वीक में जो इसकी जो रामकली जो लड़की है उसकी सेविंग कितनी हो जाएगी, 20.75, ठीक है। तो चलो करते हैं, सेविंग कितनी है, यानी कि एक बात बताओ, यहाँ पे आपका प्रिंसिपल अमाउंट, यानी कि एक तरह से जितना आपने स्टार्टिंग में जमा किया आप बोल सकते हो उसको प्रिंसिपल अमाउंट, यानी कि वही तो आपका ए है ना, आपका स्टार्टिंग वैल्यू क्या है, आपका 5 है ना, हम ए पी पढ़ रहे हैं तो आपका 5 क्या हो जाएगा एज फर्स्ट टर्म, यानी कि ए, तो आपका अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपका ए की वैल्यू क्या हो जाएगा, ए आपका क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा, बिल्कुल ए आपका क्या हो जाएगा, 5 हो जाएगा, ठीक है। और आप और ये जो हर ये जो रामकली जो लड़की है वो हर वीक में कितना से अपनी सेविंग बढ़ा रही है, 1.75 ना, यानी कि डी है ना आपका, इतने से बढ़ रहा है, कितने से, तो 1.75 से। तो आप लिख सकते हो क्या, डी की वैल्यू कितनी है, 1.75, ठीक है, बहुत बढ़िया। और इसकी जो इनकम है ना कुछ एनथ वीक के पास कितनी हो जाती है, 20.75, यानी कि ए एन की वैल्यू दे रखा है, ठीक है। तो ए एन कितना दे रखा है आपका, 20.75, हाँ जी यही दे रखा है, ठीक है। हमसे पूछ रखा है एन, एन यानी कि नंबर ऑफ वीक, कि इसकी जो सेविंग है वो 20.75 कितने वीक में होती है, तो हमसे एन पूछ रखा है, ठीक है, एन निकाल लेते हैं। हमें यार एक फॉर्मूला पता होगा, आपको भी पता होगा, कौन सा formula, A N is equal to A N plus of N minus one into D. यार ये फॉर्मूला अभी तक अगर आपने पूरा एक्सरसाइज अगर आपने ठीक से सॉल्व किया है तो आपने ये फॉर्मूला बिल्कुल से देखा होगा और काफ़ी आसान सा फॉर्मूला है, A N is equal to A plus of N minus one into D, जहाँ पे ए एन क्या है आपका एनथ टर्म, ठीक है, ए क्या है आपका फर्स्ट टर्म, एन क्या है नंबर ऑफ टर्म, हमसे यही पूछ रखा है, नंबर ऑफ वीक यहाँ पूछ रखा है, डी क्या है आपका कॉमन डिफरेंस, ठीक है। इस फॉर्मूला का इस्तेमाल करते हैं। ए एन क्या है आपका, ए एन आपका है ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव है, यस ट्वेंटी पॉइंट क्या है आपका सेवन फाइव, ठीक है, इज इक्वल टू ए क्या है आपका, ए यहाँ पे फाइव है, five N plus of N minus one, N तो निकालना है तो एन के जगह N minus one into D, D क्या है one point seven five, one point seven five, चलो ठीक है, इसे सॉल्व करते हैं, एन की वैल्यू निकाल लेते हैं। तो चलो लिख लेते हैं इसको, जब माइनस करेंगे फाइव को इधर भेज देते हैं तो कितना हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, 15.75 हो जाएगा, जी बिल्कुल।
ये कितना हो जाएगा? 1.75 टाइम n माइनस ऑफ़ कितना हो जाएगा? 1.75 हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। इसको इधर भेज देते हैं, ठीक है, तो भेज दो, कितना हो जाएगा? 15.75 एंड प्लस ऑफ़ कितना हो जाएगा? 1.75 इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? 1.75 n हो जाएगा। हाँ जी, यही हो जाएगा, ठीक है। इसको ऐड कर लेते हैं तो 5 5 10 हो जाएगा, यानी कि zero carry one seven seven fourteen और एक fifteen fifteen five carry one one हो जाएगा, फाइव सिक्स और एक सेवन हो जाएगा और इधर वन, यानी कुछ कितना हो जाएगा? सेवनटीन पॉइंट फाइव ज़ीरो हो जाएगा, which is equal to one point seven five n हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, यहाँ से n निकाल लेते हैं, थोड़ा डिवाइड करना पड़ेगा, तो n इज इक्वल टू कितना हो जाएगा? Seventeen point five zero divided by one point seven five, हाँ जी यही हो जाएगा। यहाँ से सॉल्व कर सकते हैं, आपको पता है ये पॉइंट हटा सकते हैं या फिर आप हंड्रेड हंड्रेड भी लिख के काट सकते हो, मैंने सीधा हटा दिया। इसे डिवाइड करना पड़ेगा, फाइव फाइव से कैंसिल करें क्या, फाइव से कैंसिल करें, कर देते हैं, या फिर करो ऐसा कर सकते हैं ट्वेंटी फाइव से भी कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। चलो फाइव से ही कर लेते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये आपका फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, टू और फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव और ज़ीरो, ये कितना हो जाएगा? फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन कैरी टू, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, और ये आपका फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, सेवेंटी हो गया, और ये फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव और ये सेवन टेन ज़ा सेवेंटी, ठीक है। ओ शिट, आपने देखा? मैंने तो नहीं, मैंने ध्यान नहीं दिया, ये वन सेवन फाइव था और वन सेवन फाइव ज़ीरो था, तो सीधा टेन टाइम कट जाता यार, अपन भी गधे हो गए एकदम। क्या हो गया, मतलब मैंने थोड़ी सी हरकत ऐसी कर दी। N is equal to ten, आपको भी लग रहा होगा काफ़ी, अरे मैं थोड़ा, मैंने थोड़ा ध्यान नहीं दिया, वन सेवन फाइव ज़ीरो था डिवाइडेड बाई वन सेवन फाइव था। मैथ्स में दिमाग खुले रखने चाहिए, बट मैंने यहाँ पे थोड़ा बंद कर लिया, इस वजह से मैंने ये हरकत की, अदरवाइज सीधा अपन टेन से काट सकते थे, ठीक है। तो एन की वैल्यू कितनी आ गई, टेन, यानी कि जो Ramkali जो आपकी जो लड़की है ना, वो दस वीक में उसकी सेविंग कितनी होगी, ट्वेंटी पॉइंट सेवन फाइव, जब उसने स्टार्टिंग कितने से किया था, पाँच रुपये से, और वो हर वीक वन पॉइंट सेवन फाइव से बढ़ा रही थी अपनी सेविंग को, ठीक है। तो काफ़ी आसान सा सवाल था यार, और आपका एक्सरसाइज भी खत्म हो गया। इसके पहले के सारे क्वेश्चन मैंने करा दिया है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके, एपी के प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं, या फिर आपको एंड स्क्रीन पे भी दिख रहा होगा, ठीक है। तो तब तक के लिए यार see have a good day, bye bye, take care, और पढ़ते रहें, ठीक है।